अगर आप weight loss करना चाहते हैं और आप daily walking करते हैं और फिर भी आपको results नहीं मिल रहे हैं तो इस वीडियो का ध्यान से दिखिएगा walking सही तरीके से करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो जब आप walking करते हैं तो इन कुछ चीजों का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा सबसे पहली चीज है आपकी heart rate walking weight loss के लिए effective हो इसके लिए सबसे पहले जानते हैं maximum heart rate 220 minus your age यह आपकी maximum heart rate है आप इस picture में देख पा रहे हैं कि सबसे पहले left hand side में अलग-अलग zones हैं अगर आप zone 3 और zone 4 में हैं तो आपकी walking बहुत ही ज़्यादा effective होगी दूसरे words में आपको target करना है कि आप 70% आपकी maximum heart rate को achieve कर पाएं इसको calculate मैंने बहुत simple तरीके से किया है माना किसी की age है 40 220 minus 40 maximum heart rate होई 180 at least 126, 70% आपको कोशिश करनी है कि आप अपने walking session में achieve कर पाएं अगर आप achieve कर सकते हैं तो आप पहुत जाते हैं zone 3 और zone 4 में जिसमें maximum आपका fat burn होता है, aerobic capacity बढ़ती है, muscle strength बढ़ती है और साथ में आपको अपनी walking का maximum benefit मिलता है इसको achieve करिएगा, इससे related कोई भी आपकी query है तो प्लीज यहां पे message drop करें